ये तो दोस्तो आज मेरे पास अहार्पिक और दोस्तो एक पूराना मोबाइल कम़र दोस्तो आज का वीडियो कुछ ऐसी है कि दोस्तो आपनी योटूब पर काफी सारे वीडियो देख्यों गिचिए इनरे दोस्तो एक पूरानी मुबाइल कमर को हार्पिक से आपको साप करकर बताया जाता है और दोस्तों पूराना मुबाइल कमर होता है ये एकदम बिल्कुल नहीं हो जाता है तो दोस्तों आपने देखा जो पूराना फिला मुबाइल कमर लेते हैं और दोस्तों इससे प्लेट के अंदर रखते हैं और तो दोस्तो क्या हर्पिक से सच में मोबाइल कमर है वो साफ होगा या दोस्तो नहीं होगा तो दोस्तो इस वीडियो के अंदर में आपको बताने वाला हूँ तो दोस्तो देखते हैं आर्पिक से जो मोबाइल कमर है वो साफ होता है नहीं होता तो चलिए दोस्तो इस वीडियो को स्टार्ट करते है तो दोस्तो अब हम क्या करते हैं जो यह आर्पिक है मैं इस कमर के ओपर डालता हूं और इस कमर को अच्छी तरीके से हम क्या करते हैं आ लग गगताउ आफ बगताउ तो दोस्तों इस कमर को मैंने अच्छी तरीके से इस हार्पिक से साप कर दिया है और दोस्तों अब हम क्या करते हैं यह मेरे पास पानी की बोटल है तो दोस्तों इस पानीश से इस कमर को अच्छी तरीके से दोते हैं और फिर देखते हैं कि इसपती अपिला से यह उत्रा या नहीओ उत्राता है या नहीओ मैं आपने में आपके सामने ही जो इस कमर को अच्छे तो दोस्तो आप देख सकते हो मैंने हारफिक्स से इस कमर को साफ किया था जैसा उस वीडियो के अंदर हमें बताया गया है तो दोस्तो अभी आप देख सकते हो जो यह कमर है यह कितना साफ हुआ है जो आपके सामने ही मैंने साफ किया था और इसे अच्छे पानी से मैंने आपको दोकर बताया है और दोस्तों यह कमर आप देख सकते हो यह वीडियो के पहले यह कमर कैसा था और अभी यह कैसा है तो दोस्तों तो दोस्तों आप देख सकते हो यह आर्पिक से दोने से पहले यह कमर कैसा था और अभी ये cover कैसा है तो दूस्टों मेरे इसाब से तो जो ये cover है ये 1% भी जो years ये साप नहीं हुआ है जैसा पहले ये भी भी वह सा है तो दोस्तों इस वीडिो के अंदर हमें बेखुफ रनाया जाता है कि ise arpix जो cover है वो 24% होता है जो पास में बेल आएगा ना उसे ओल्टर किलिक कर ले तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जुरूर बताना